नमस्कार, आप देख रहे हैं NEXT9NEWS में हूं आपके साथ दीपक गुप्ता। सत्ता के खेल के खास प्रोग्राम में चर्चा करना चाहेंगे भारत देश की सियासी सत्ता को लेकर। इस समय देखा जाए तो 2023 के विधानसभा चुनाव को लेकर चर्चाएं हैं, जिन जिन राज्यों में चुनाव होने हैं, लेकिन कई सारे नेता ऐसे हैं जो इस बात को स्वीकार कर चुके हैं कि अगर विधानसभा चुनाव जीतेंगे तभी लोकसभा तक का सफर तय हो पाएगा। विपक्ष अभी तक पीएम चेहरा तय नहीं कर पाया है। अखिलेश यादव की पार्टी से अखिलेश यादव, मायावती की पार्टी से मायावती, ममता बनर्जी की पार्टी से ममता बनर्जी, बिहार से नीतीश कुमार और अगर हम बात करें दिल्ली से अरविंद केजरीवाल और कांग्रेस से राहुल गांधी का नाम सामने आ रहा है। यानी कि एक मत पर अभी तक विपक्ष टिक नहीं पा रहा है। और आज का हमारा जो प्रोग्राम का विषय है वो है भारत देश के नए प्रधानमंत्री को लेकर। और जब बात नए की आती है तो उसमें बीजेपी को भी जोड़ा जाएगा कि क्या भारतीय जनता पार्टी भी प्रधानमंत्री narendra modi, जिनका अच्छा खासा कार्यकाल चल रहा है, क्या उनके चेहरे की जगह इस बार 2024 में किसी और चेहरे को चुनाव में उतारती नजर आएगी? क्योंकि विपक्ष बहुत ज़्यादा हमलावर हो रहा है। राहुल गांधी के तमाम बयान अगर गौर करें, मायावती के बयान गौर करें, कहीं ना कहीं शरद पवार के बयान गौर करें, तो इन सब बातों को लेकर एक बात साफ होती नजर आ रही है। जिस तरीके से तमाम चर्चाओं का विषय है, ये देखना दिलचस्प रहेगा कि क्या बीजेपी भी अपना कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री चेहरा बदलती नजर आएगी या नहीं। यहाँ पर सीधे सवाल लेना चाहेंगे अपने तमाम सहयोगियों से। पहले हमारे साथ आसिफ सर हैं, उनसे सीधा सवाल लेते हैं कि भारत देश की सियासी सत्ता की जब बात आती है और सत्ता परिवर्तन की बात आती है तो दोनों तरफ से होना चाहिए। विपक्ष अभी तक पीएम चेहरा तय नहीं कर पाया और अगर बीजेपी की बात करें तो दो बार प्रधानमंत्री narendra modi इस प्रधानमंत्री पद पर रह चुके हैं और जिस तरीके से मोदी पर आरोप लगाए जा रहे हैं, अडानी का मामला हो चाहे यहाँ पर चुनाव आयोग का मामला हो, उसको ध्यान में रखकर क्या किसी और चेहरे को इस बार बीजेपी चुनाव में उतारने की सोचेगी?
शुक्रिया दीपक। देखिए, इसमें कोई शक नहीं, आरोप तो बहुत सारे हैं और जैसे जैसे चुनाव के दिन नज़दीक आएंगे और भी आरोप लगते रहेंगे। लेकिन ये आ, सोचना कि देश के प्रधानमंत्री narendra modi की जगह किसी और को, देखिए ये चर्चा हुई भी थी आ, कि क्या अमित शाह जी को आगे रखा जा सकता है, सीएम योगी आदित्यनाथ को, राजनाथ जी को भी रखा, और नितिन गडकरी, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। लेकिन फिर उसके बाद बैठकें हुई और जानकारी ये कहें कि हाँ, किसी का नाम लिस्ट में आ सकता है, फ्यूचर के लिए हम सोच सकते हैं, लेकिन 2024 के लिए मोदी जी का नाम नहीं हट सकता, क्योंकि उन्हीं के चेहरे पर अभी बाकी तमाम राज्य जीते जा रहे हैं। अभी त्रिपुरा, नागालैंड, मेघालय में चुनाव हुए, वहां पे क्षेत्रीय नेताओं का एक भी नाम नहीं है, मोदी जी के नाम पर लड़ा गया, इसलिए क्योंकि 2024 की लड़ाई है, 2024 में जीतना है। और 2024 में जीतने के लिए अगर मोदी जी को हटा दिया जाएगा तो शायद फिर हारना मुश्किल हो जाएगा, आसान हो जाएगा। इसलिए मुझे लगता है मोदी जी शायद फिर अगले चुनाव में हो, लेकिन 2024 में मोदी जी के चेहरे पर चुनाव लड़ा जाएगा।
लेकिन अगर उनके चेहरे पर चुनाव लड़ा जाता है तो एंटी इनकम्बेंसी जैसा एक वर्ड भी है जो पॉलिटिक्स में बहुत चलता है और विपक्ष का पीएम चेहरा भी नहीं, तो क्या मोदी जी जीत पाएंगे? वही एकदम दमदार जीत।
नहीं, नहीं, इतना आसान भी नहीं होगा, क्योंकि अगर उनके चेहरे पे नहीं और बीजेपी का जीतना आसान, मुझे लगता है कि फिर 2024, 2014 वाले तो नतीजे आ जाएंगे कि विपक्ष पूरी ताकत तो लगा रहा है लेकिन अंदर पूरी तरह से खोखला है। बीजेपी पूरी ताकत तो लगा देगी लेकिन अंदर से खोखली हो जाएगी, क्योंकि आज लोग वोट मोदी की वजह से कर रहे हैं, बीजेपी जी की वजह से नहीं कर रहे हैं, और यही मोदी जी की सबसे बड़ी ताकत है।
लेकिन ये ताकत कब तक यहाँ पर बीजेपी के साथ रहेगी, ये सबसे बड़ा सवाल है। लेकिन यहाँ पर अगला सवाल अबरार से लेना चाहेंगे कि उनका क्या मानना है। बीजेपी की रणनीति साफ नजर आ रही है कि पीएम मोदी के चेहरे पर चुनाव लड़ा जाए, लेकिन 2024 में जिस तरीके से चुनाव होगा विपक्ष भी अपने कई चेहरों को उतारेगा, तो आपको क्या लग रहा है क्या विपक्ष बाजी मार पाएगा? अगर बाजी मार पाएगा तो किस नाम के सहारे?
देखिए इस समय जिस तरीके से विपक्ष में कई खेमे जो है वो बटे हुए हैं और ज़ाहिर सी बात है कि मुद्दों की अगर राजनीति की बात करें तो विपक्ष किसी भी मुद्दे पर सहमत नहीं हो पाता है, तो ये कहीं ना कहीं बीजेपी के पक्ष में जाएगा ये सारी चीज़ें और इससे काफ़ी ज़्यादा नुकसान जो विपक्ष को उठाना पड़ सकता है। अभी देखिए कि कई बड़े मुद्दों पर खासतौर से जो आज का मामला रहा मनीष सिसोदिया को लेकर के जो पत्र लिखा गया उसमें खुद कांग्रेस पार्टी शामिल नहीं है। आ, उसके अलावा आप देखिए शरद पवार जो कि उनके खेमे के माने जाते हैं उनका जो है इसमें बयान जो है शामिल था। तो ये सारी चीज़ों का आकलन अगर निकाले तो कुल मिलाकर के ये कहा जा सकता है कि बीजेपी के लिए कहीं ना कहीं ये पूरी राह जो है वो और ज़्यादा आसान होती चली जा रही है 2024 की। अब जबकि मात्र 15-16 महीनों का समय रह चुका है और इस बीच कोई ख़ास मुद्दा अगर विपक्ष जो है केंद्र के खिलाफ नहीं बना पाता है, जिस तरीके से जो है अडानी वाले मुद्दे को लेकर हिंडनबर्ग रिपोर्ट के बाद कहीं ना कहीं एक तेज़ी ज़रूर आई थी विपक्ष की तरफ से मुद्दों को लेकर के जो है हमला करने की केंद्र सरकार पर, लेकिन उस पर राहुल गांधी को किसी का भी साथ नहीं मिलना ये एक जो है विपक्ष की बड़ी कमी है और इस कमी की वजह से ही बीजेपी फिर से दोबारा सत्ता में आ सकती।
ठीक है, राहुल का साथ तो यहाँ पर अगर केंद्र विपक्षी पार्टियों का नहीं मिला तो राहुल भी तो साथ नहीं दे रहे, केजरीवाल का साथ नहीं दे रहे, ममता का साथ नहीं दे रहे, मायावती के समर्थन में भी बात नहीं कर रहे, तो उनकी उनकी तरफ से क्या कदम होना चाहिए?
देखिए ये बिल्कुल बड़ा फैक्टर है। इसी बात का मैं जिक्र किया कि मनीष सिसोदिया के गिरफ्तारी के खिलाफ जो नौ जो है विपक्षी दलों ने जो पत्र लिखा है उसमें कांग्रेस पार्टी शामिल नहीं, हालांकि शामिल होना चाहिए था क्योंकि इस समय अगर बीजेपी के खिलाफ एक माहौल तैयार करना है तो जाहिर सी बात है कि सभी को अपने मतभेद को भुला करके एक मंच पर आना ही होगा, तभी जाकर के सत्ता में वापसी जो है विपक्ष की हो पाएगी। तो ये इसके लिए कांग्रेस को भी पहल करनी चाहिए और जाहिर सी बात है कि जो खासतौर से उत्तर प्रदेश के कई बड़े क्षेत्रीय दल हैं, समाजवादी पार्टी की बात करें, बसपा की बात बात करें, ये तमाम ऐसी पार्टियां हैं जिनके एक साथ आने के बाद बीजेपी के खिलाफ एक बड़ी ताकत जो है विपक्ष बन करके उभर सकता है।
बहुत बहुत शुक्रिया। यहाँ पर कुछ और सवाल भी है कि जैसे कि अगर प्रधानमंत्री मोदी की हम बात कर रहे हैं और भारत देश की बात कर रहे हैं, तो भारत देश इस 2023 की अगर बात करें, शुरुआत में कुछ खबरें ऐसी आई थी कि चीन को भी आबादी के मामले में पछाड़ता नजर आ रहा है और लोकतांत्रिक देश माना जाता है, यानी कि सबसे ज़्यादा आबादी वाला देश लोकतांत्रिक होगा और अगर चुनाव होगा तो इतिहास रचा जाएगा। लेकिन इस इतिहास रचने में सबसे बड़ा जो खलनायक रहेगा वो कौन रहेगा? क्या इस बार फिर से मोदी रहेंगे या प्रधानमंत्री पद पर खुद बीजेपी अपने फैसले बदलेगी? क्योंकि मोदी के नाम पर आप वोट ले रहे हैं, अच्छी बात है, लेकिन दो हज़ार उनतीस का चुनाव भी आएगा, फिर आगे ऐसे और कई चुनाव होंगे, तो वहां क्या करेगी बीजेपी? ये सवाल कशिश से लेना चाहेंगे कि बीजेपी की रणनीति इन मामलों पर कैसे बनेगी। नितिन गडकरी हो गए, राजनाथ हो गए, और हम यहाँ बात कर लें अमित शाह की बात कर लें, लेकिन ये सब भी मोदी की तारीफ कर रहे हैं। लेकिन आखिर कब तक मोदी के नाम पर बीजेपी कब तक वोट मांगेगी? जैसा कि आसिफ ने कहा था कि बीजेपी को नहीं वोट देते, मोदी को वोट देते, तो ये कब तक चलेगा और दो हज़ार में अगर सत्ता परिवर्तन के बदलाव की हवाएं चल रही है तो क्या मोदी के खिलाफ चल रही है या उनके समर्थन में?
देखिए, उनके खिलाफ ही चल रहे हैं यहाँ पर जो हवाएं है, क्योंकि यहाँ पर हर कोई प्रधानमंत्री बनना चाहता है। वो आप ममता बनर्जी को ले लो, मायावती को ले लो, अखिलेश को ले लो, सबको प्रधानमंत्री बनना है। लेकिन किस बलबूते पे बनना है, आपने क्या काम किया, आप कभी ये तो सामने लाइए कि आपने जनता के लिए क्या कुछ किया है। बात रही यहाँ पर कि मोदी के चेहरे पर चुनाव, ये लगातार हम देख ही रहे हैं कि मोदी के चेहरे पर ही चुनाव 2014 से के बाद से लगातार लड़ा जा रहा है। यहाँ पर राजस्थान में विधानसभा चुनाव है, मोदी के चेहरे पर चुनाव होगा। उसके बाद छत्तीसगढ़ में है, उसके बाद देखा जाए यहाँ पर मध्य प्रदेश में है तो मोदी के चेहरे पर चुनाव। तो कहीं ना कहीं जो पीएम मोदी है वो इन्फ्लुएंसर इतने बड़े हैं कि यहाँ पर जनता उनकी बातों में आ जाती है। अगर एक उदाहरण मैं यहाँ पर दूँ तो कल को ये भी बात होगी ना, अगर पीएम मोदी कहेंगे कि आज तक हम गलत समझते थे कि सूरज पूर्व से उगता है, वो पश्चिम से उगेगा, तो यहाँ पर लोग वो उस बात को भी मानेंगे।
जी
इतनी बड़ी बात यहाँ पर पीएम मोदी को लेकर कहीं ना कहीं कही जाती है। तो नॉर्मल सी बात है कि 2024 के जो चुनाव है, अभी तक के वोटर्स, सी वोटर्स के हिसाब से कहा जा रहा है कि 305 सीटें आसानी से बीजेपी इस बार भी लाएगी, लेकिन कहीं ना कहीं बीजेपी को विधानसभा के चुनावों में थोड़ा बहुत झटका लग सकता है, क्योंकि भारत जोड़ो यात्रा राहुल गांधी के, उसका असर कहीं ना कहीं देखने को मिलेगा।
जी, लेकिन अभी तक तो उसका असर नहीं दिख रहा, तीनों राज्य यहाँ पर हारते नजर आए। एक आखिरी सवाल कपिल और प्रांशी से रहेगा बहुत कम शब्दों में, क्या 2024 में आप दोनों बदलाव देख रहे हैं? अगर देख रहे हैं तो क्या बीजेपी किसी और चेहरे पर दाव लगा सकती है?
बिल्कुल, अगर बदलाव की बात करी जाए तो फिलहाल होता हुआ नहीं दिख रहा है, क्योंकि बीजेपी जो है वो narendra modi के नेतृत्व में जिस तरीके से देश में चल रही विकास की अगर बात करी जाए तो वो भी नजर आ रहा है, और राज्यों की अगर चुनाव की बात करी जाए तो वहां पर भी जीत नजर आ रही है, तो मुझे नहीं लगता कि कुछ बदलाव होने वाला।
जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया। प्रांशी से एक आखिरी सवाल, विपक्ष की आप पीएम पद की रणनीति को कैसे देख रहे हैं?
देखिए, पीएम पद पर अगर रुख किया जाए तो विपक्ष की तरफ से राहुल गांधी को आगे किया जा रहा है, लेकिन चौदह फीसदी लोग यहाँ पर राहुल गांधी को समर्थन देते हुए नजर आए हैं, जो हमें एग्जिट पोल देखने को मिल रहे हैं, जो ओपिनियन पोल्स नजर आ रहे हैं, और चौबीस फीसदी यहाँ पर अरविंद केजरीवाल को। अब देखना यहाँ पर यह दिलचस्प होगा कि वाकई में विपक्ष अरविंद केजरीवाल के लिए यहाँ पर महागठबंधन करता हुआ नजर आएगा, क्योंकि राहुल गांधी को लेकर यह दावे किए जा रहे हैं कि पूरा विपक्ष उनके साथ है, लेकिन अरविंद केजरीवाल के साथ यहाँ पर कोई नजर नहीं आ रहा है।
जी
तो अरविंद केजरीवाल यहाँ पर देखा जाए जमीनी स्तर से लगातार जुड़ते हुए नौ राज्यों में विधानसभा चुनाव होने जा रहे हैं, त्रिपुरा, नागालैंड, मेघालय में हो चुके हैं, लेकिन अब वह कर्नाटक का दौरा कर चुके हैं। तो अब लगता है कि कहीं ना कहीं अरविंद केजरीवाल यहाँ पर एक अलग गठबंधन की तैयारी करते हुए नजर आएंगे, क्योंकि शिवसेना के प्रमुख रहे उद्धव ठाकरे संग हाल ही में उन्होंने मुलाकात की थी। तो इस तरह से देखा जाए अरविंद केजरीवाल विपक्ष की तरफ से पीएम मोदी को एक बड़ी चुनौती देते हुए नजर आ सकते हैं।
जी यानी कुल मिलाकर देखा जाए, जब अभी तीनों राज्यों में जीत हासिल करी थी और पीएम मोदी ने एक लाइन कही थी कि विपक्ष कह रहा है कि मर जा मोदी और मोदी के लिए जनता कह रही है कि मत जा मोदी, तो वही बात नजर आ रही है। लेकिन क्या जनता सचमुच ये चाह रही है? आप ही सब जनता है, कमेंट्स करके अपनी राय दीजिए। एक तलाश थी कि इस सत्ताई खेल के खास प्रोग्राम के जरिए 2024 की सत्ता का एक बड़ा नेता तलाशा जाए, लेकिन शायद दोबारा से मोदी के नाम पर मोहर लगती नजर आएगी और अगर ऐसा होता है तो इतिहास भी रचा जाएगा, क्योंकि देश को इस समय सबसे आबादी वाला देश का दर्जा मिला हुआ है और लोकतांत्रिक है, संविधान खतरे में ऐसा विपक्ष कह रहा है, लेकिन बीजेपी कह रही है कि संविधान खतरे में नहीं बल्कि विपक्षी पार्टियों की वो कूटनीति खतरे में है जो वो अभी तक चलते नजर आए थे जनता के खिलाफ। अब उन सब पर प्रहार होगा और कड़ा प्रहार होगा। देखते हैं 2024 के लोकसभा चुनाव में क्या बड़ा खेला बीजेपी करती है या फिर से पीएम मोदी के नाम पर ही वोट मांगे जाएंगे। अपनी राय कमेंट सेक्शन में जोड़ दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।